अब जर्णा मेरी बात को ध्यान से सुनो यह चोटे काले डपे दिख रहे हैं तुम्हें इने कहते हैं टेलेफोन और इनके बारे में एक राज की बात बताने वाला हूं तुम्हें यह खुद बखुद किसी को कॉल नहीं करेंगे ओके तुम्हारे बिनना यह प्लास्टिक के बेकार टुकड़े हैं और कुछ नहीं जैसे एक लोड़ेट राइफिल होती है और उसे चलाने वाला एक ट्रेंड फॉजी और जहां तक टेलेफोन की बात है यह तुम में से हर एक इंसान पर निर्भर करता है मेरे हाइली ट्रेंड स्ट्राटनाइट्स मेरे शूटर मेरे जो जवाब में ना सुनना पसंद नहीं करते मेरे साले योधा जो तब तक फोन नहीं रखेंगे जब तक उनका क्लाइंट खरीदता नहीं या सला मरता नहीं मेरी एक बास खुन लो खरीबी में कोई इजट नहीं होती मैं अमीर आदमी हूँ और मैं घरीब आदमी था और मैं तुबारा कभी घरीब नहीं होना चाहता क्योंकि अमीर आदमी होने के नाते जब मुझे अपनी प्रॉब्रम्स को फेज करना होता है तो मैं एक लिमोजीन में जाता हूँ दो हजार डॉलर का ये सूट पहन कर और चालिस हजार डॉलर की ये सोनी की घड़ी पहन कर यह हुई ना बादशी नोस से हमारे सले को अगर किसी को लगता है कि मैं यहाँ चहकता ज्यादा हूँ या मिटेरिलिस्टिक हूँ तो जा के में नौकड़ी कर लो ना क्यूंकि तुम्हारी वही और काथ है सालो अगर विनर से भरे इस कमरे से निकलने से पहले मैं चाहता हूँ कि तुम अपने भाजू में खड़े हुए इंसान की शकल देखो क्योंकि फ्यूचर में ज्यादा दूर की बात नहीं है तुम एक रेड लाइट पर रुकोगे अपनी किसी चूतिया सेकेन एंट गाड़ी में और वो आदमी आपके बगल में रुकेगा बिलकुल आपके साथ में और उसके पास होगी एक पॉर्श और उसकी खुबसूरत बीवी उसके बगल में होगी जिसके पड़े-बड़े चमकीले पप्पे होगे और तुम्हारे साथ कौन बैठी होगी तीन दिन की दाड़ी बढ़ाए हुए जंगली जानवर जैसी देखने वाली एक पदसूरत बीवी जो मोटी होगी जो तुम्हारी छोटी गाड़ी में सस्ती दुकान से खरीदे हुए किराने में भसी हुई होगी तुम लोग ऐसी जिने वाले हो तो इसलिए मेरी बात को ज़रा ध्यान से सुनना क्या तुम्हारे क्रेडिट कार्ड के बिल बाकी है अच्छी बारत है फोन उठाओ और डायल करो तुम्हारा मकान मालिक तुम्हें निकालना चाता है बढ़िया अपना फोन उठाओ और डायल करो क्या तुम्हारी girlfriend को लगता है कि तुम धर्ती पे बोज हो पढ़िया अपना phone उठाओ और dial करो मैं चाहता हूं तुम अपनी problems को दूर करो सालर रहीस बन के और आज तुम्हें बस इतना करना है कि उस phone को उठाना है और वही कहना है जो मैंने सिखाया है और मैं तुम्हें इतना अमीर बना दूँगा कि अमेरिका का सबसे अमीर CEO तुम से आके भीग मांगे मैं चाहता हूं कि तुम आज अपने क्लाइंट की करदन पकड़ कर स्टीव मैडन के स्टॉक्स उसकी करदन के नीचे उतारो जब तक साले का तम नहीं घुट जाता जब तक उसका तम नहीं घुट जाता और हर आदमी एक लाग शैर्स बेच नहीं लेता यह करना है आशूर उन्हें अपनी दहार सुनानी उन पर दया नहीं खानी है अपने पोल से तुमने यहां पर आग लगानी है आख ल माम को शहता नहीं जाता है